हेलो एवरीबॉडी, welcome. आज के वीडियो में हम बनाएंगे Peter Pan collar. बहुत ही क्यूट लगता है बेबी dresses में, इवन आप भी अपने किसी top में इसे ट्राई कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो ये है मेरा बॉडिस पार्ट, तो फ्रंट और बैक साइड। तो सबसे पहले हम नेकलाइन काट लेते हैं दोनों का। तो ये है फ्रंट साइड। तो मैंने नेक की विड्थ ली है ढाई इंच, नेक की डेप्थ ली है तीन इंच। और अब यहाँ पे हम इस तरह ब्लॉक बना के यहाँ पे राउंड नेक बना देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये हमारी कटिंग हो चुकी है। तो Peter Pan collar के लिए डेप्थ बहुत ज़्यादा नहीं लेते हैं, तो इसलिए हमने यहाँ पे तीन इंच ही दिया है। ये है बैक साइड। अब यहाँ पे भी हमने नेक की विड्थ ली है ढाई इंच और डेप्थ मैंने यहाँ पे ली है डेढ़ इंच। और यहाँ पे भी एक छोटा सा ब्लॉक बना के इसे राउंड नेक दे देंगे। तो ये देखिए, ये है बैक साइड। तो यहाँ पे मैंने इस तरह बीचों बीच एक चौक से निशान दे दिया है। अब यहाँ पे हम दो इंच की लाइन खींच देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए कटिंग हो चुकी है। अब हम एक कपड़े का पीस लेंगे और वो इस पे लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये एक कपड़े का पीस लिया है। दोनों कपड़ों का राइट साइड एक साथ मिलाते हुए यहाँ पे स्टिच दे देंगे वी शेप में। तो ये देखिए यहाँ पे वी शेप में मैंने स्टिच दे दी है। अब हम यहाँ पे इसकी कटिंग कर लेंगे। इस एक्स्ट्रा कपड़े को पीछे की तरफ से कट कर लेंगे और यहाँ पे एक डीप कट देंगे अपने स्टिच को बचाते हुए। और अब इस कपड़े को हम पलट के पीछे की तरफ ले जाएंगे ड्रेस के। ये हम पीछे की तरफ ले गए हैं और यहाँ पे इसे प्रेस देके अच्छे से सेट कर लेंगे। अब हम यहाँ पे स्टिच देके इसे पूरा कर लेंगे। ये देखिए स्टिच देके हमने इसे सिल लिया है और ये पूरा हो गया है। अब हम फ्रंट और बैक को इस तरह मिलाते हुए रखेंगे और शोल्डर जोड़ेंगे। तो ये देखिए सीधी साइड को अंदर की तरफ रखना है और हमें शोल्डर्स जोड़ देने हैं। और ये देखिए हमारे दोनों शोल्डर्स जुड़ चुके हैं, इस तरह लग रहे हैं। अब हम कॉलर की तैयारी करेंगे। तो ये है मेरे पास बकरम का पीस, इस पे से हम कॉलर निकालेंगे। तो ये देखिए इसे मैंने इस तरह बीच में से फोल्ड कर लिया है और अब हम यहाँ पे अपनी नेकलाइन को रखेंगे। तो ये देखिए नेकलाइन को इस तरह से फोल्ड कर लें और इस तरह प्लेस करें। तो आप देख सकते हैं फोल्डेड साइड को मैंने बकरम के फोल्डेड साइड से मिलाया है और इस तरह फैला के हम नेकलाइन को रखेंगे और अब हम यहाँ पे इसे ड्रॉ कर लेंगे। तो जहाँ तक आपकी नेकलाइन है एग्जैक्ट हमें वहीं तक ड्रॉ करना है। और अब इस नेकलाइन के बाहर बाहर हमें ढाई ढाई इंच पे इस तरह निशान देना है और अब इन सारे निशानों को हम इस तरह मिला देंगे। इस तरह से इसे शेप दे देंगे और यहाँ जो कॉर्नर्स हैं यहाँ पे हम हल्की सी गोलाई दे देंगे इस तरह। ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
ये देखिए कटिंग हमने दे दी है। अब ये जो बीच का एरिया है इसे भी काट देंगे। और ये देखिए हमारे दोनों पीसेस तैयार हैं। अब हम इसे फैब्रिक के ऊपर लगाएंगे। तो ये देखिए ये है मेरे पास एक फैब्रिक का पीस, इसे मैंने इस तरह डबल फोल्ड किया है। और अब हम अपने बकरम को इसके ऊपर इस तरह रखेंगे और प्रेस देके चिपका लेंगे। ये देखिए प्रेस देके हमने इसे चिपका लिया है। अब दूसरी तरफ हम दूसरे पीस को चिपका लेंगे। ये देखिए दूसरा पीस भी हमारा चिपक गया है। अब हम बीच से इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए हमारे दोनों पीसेस इस तरह हो जाएंगे। हमारे पास दो कपड़े के लेयर हो गए हैं, उसके ऊपर हमने बकरम को लगाया है। अब हम क्वार्टर इंच का साइड में कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। तो ये देखिए हमने दोनों पीसेस को कट कर लिया है इस तरह और ये इस तरह लग रहे हैं। अब हम स्टिच देंगे तो हम अपनी स्टिच यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ तक देंगे। ये देखिए इस तरफ से हमें स्टिच शुरू करनी है और यहाँ पे जाके हम स्टिच को ख़त्म करेंगे। तो ध्यान रखिएगा स्टिच हमें कपड़े के ऊपर करना है, हमारी स्टिच बकरम के ऊपर बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। ये देखिए स्टिच हमने दे दी है। अब हम यहाँ पे छोटे-छोटे से कट्स लगा देंगे और अब हम इसको सीधा कर लेंगे। सेम इसी तरह हम दूसरे पीस को भी सीधा कर लेंगे। ये देखिए हमने सीधा कर लिया है दोनों पीसेस को। अब ये देखिए ये है हमारी नेकलाइन। इसके जो फ्रंट साइड है यहाँ पे मैंने एक सेंटर नॉच दे दिया है और यहाँ पे अब हम अपने कॉलर लगाएंगे। तो ये देखिए ये है मेरा कॉलर। बिल्कुल सेंटर पॉइंट से हम शुरू करेंगे कॉलर लगाना और यहाँ पीछे के पॉइंट तक लगाएंगे। इसी तरह हम दूसरे पीस को भी लगाएंगे। तो ये देखिए ये है फ्रंट साइड का सेंटर पार्ट। यहाँ से हम अपने कॉलर को लगाना शुरू करेंगे। तो स्टिच आपको कपड़े पे देना है, बकरम के ऊपर आपकी स्टिच नहीं जानी चाहिए। तो ये देखिए पीछे तक हमने स्टिच को ले जाके ख़त्म किया है। इसी तरह दूसरे पीस को लगाएंगे। ये देखिए ये है सेंटर पॉइंट। यहाँ पे हम अपने कॉलर को इस तरह रखेंगे और साइड में स्टिच देना शुरू करेंगे।
तो ये देखिए हमारी स्टिच लग चुकी है। अब हम यहाँ पे नेकलाइन पूरा करेंगे। तो उसके लिए मेरे पास ये ओरेप पट्टी है, ये डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी है। इसे मैंने इस तरह पीछे की तरफ से लगाना शुरू करना है। तो शुरू में पहले आधा इंच पट्टी को छोड़ दें और इस तरह पीछे की तरफ मोड़ लें और फिर हम स्टिच देना शुरू करेंगे। तो ये देखिए पट्टी को मैंने ड्रेस के सीधी साइड पे रखा है और इस तरह हम एक तरफ से लगाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए स्टिच मैंने दे दी है, हमारी पट्टी जुड़ गई है। अब हम यहाँ छोटे-छोटे से कट्स दे देंगे। अब ये देखिए पट्टी को हम इस तरह अंदर की तरफ मोड़ेंगे और यहाँ साइड साइड में सिलाई दे देंगे। तो जो मार्जिन का कपड़ा अंदर की तरफ है उसको और इस ओरेप पट्टी को हमें मिलाते हुए सिलाई देना है। तो आपकी जो सिलाई है वो कॉलर के ऊपर नहीं आनी चाहिए। ये देखिए सिलाई हमने दे दी है। अब हम इसे एक फोल्ड देते हुए इस तरह मोड़ेंगे और अब यहाँ साइड साइड में सिलाई दे देंगे। ध्यान से देखिएगा सिलाई मैं किस तरह दे रही हूँ। हमारी सिलाई ड्रेस के अंदर की तरफ लग रही है। ये देखिए इस तरह कपड़े को फोल्ड करते जाएं और सिलाई दे दें। तो ये देखिए नेकलाइन हमारी तैयार हो गई है। अब कॉलर के ऊपर क्वार्टर इंच का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ बिल्कुल साइड साइड में हम top स्टिच देंगे। ये देखिए दोनों कॉलर में हमें इस तरह स्टिच देनी है। और ये देखिए top स्टिच हमने दे दी है और हमारा Peter Pan collar बनके तैयार है। ये बेबी dresses में बहुत ही अच्छा लगता है, इवन लेडीज़ के top में भी ये कॉलर बहुत सूट करता है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे पेज को लाइक करें। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.